बीए भाग द्वितीय में सामाजिक अनुसंधान पद्धति पुस्तक में हम अनुसंधान करने की प्रश्नावली विधि का अध्ययन कर रहे हैं। प्रश्नावली जब अनुसंधानकर्ता उत्तरदाता के पास भेजता है और उत्तरदाता उन सूचनाओं को भरकर प्रश्नावली पुनः लौटाता है तो उस प्रश्नावली के बारे में ये विचार आते हैं कि जो प्रश्नावली भेजी गई है, वह उत्तरदाता ने उसमें कितने सटीक व विश्वसनीय उत्तर दिए हैं और जो उत्तर दिए हैं वो प्रमाणिक हैं या नहीं। इसकी जानकारी करने के लिए हमें कौन कौन से उपाय करने चाहिए। तो इसका टॉपिक जो बनता है वह है प्रश्नावली की विश्वसनीयता एवं प्रमाणिकता किस प्रकार से सिद्ध करेंगे। देखिए, प्रश्नावली चाहे कितनी ही सावधानीपूर्वक बनाई गई हो, फिर भी यह शंका बनी रहती है कि इसके द्वारा प्राप्त सूचनाएँ विश्वसनीय एवं प्रमाणिक हैं या नहीं। इसका कारण यह है कि कई बार सूचनादाताओं द्वारा एक ही प्रश्न को भिन्न भिन्न अर्थ में समझ लिया जाता है और ऐसी दशा में उनके उत्तर भी भिन्न भिन्न होते हैं। यह भी संभव है कि प्रश्न के अर्थ को ही न समझा गया हो, अर्थात एक ही प्रकार के प्रश्नों का अलग अलग उत्तरदाता अलग अलग उत्तर देते हैं। किसी भी प्रश्नावली को प्रमाणिक एवं विश्वसनीय तभी ठहराया जा सकता है जबकि सूचनादाता प्रश्नों को उन्हीं अर्थों में समझे जिन अर्थों में उनकी रचना की गई है। प्रश्नावली की विश्वसनीयता एवं प्रमाणिकता तो को ज्ञात करने के लिए हमें निम्नलिखित उपाय अपनाने चाहिए। प्रश्नावली की विश्वसनीयता एवं प्रमाणिकता जांचने के लिए हमें पुनः प्रश्नावली भेजनी चाहिए। हम कुछ समय बाद सूचनादाताओं के पास एक बार फिर प्रश्नावली को भेजेंगे। यदि दोनों प्रश्नावलियों के उत्तर में समानता हो तो प्रश्नावली विश्वसनीय मानी जाएगी और और अंतर होने पर अविश्वसनीय। किंतु इसी बीच सूचनादाता की सामाजिक व मानसिक परिस्थिति में भी कोई अंतर नहीं आना चाहिए, अन्यथा उत्तर भी भिन्न प्राप्त हो सकते हैं। प्रश्नावली की विश्वसनीयता जानने के लिए दूसरा उपाय है कि समान वर्ग का अध्ययन करें। प्रश्नावली की विश्वसनीयता की परख के लिए उसी प्रश्नावली को समान विशेषताओं वाले किसी अन्य समूह के पास भी बढ़ने के लिए भेजा जा सकता है।
यदि दोनों से प्राप्त होने वाले उत्तरों में समानता हो तो प्रश्नावली विश्वसनीय है, अन्यथा अविश्वसनीय। प्रश्नावली की विश्वसनीयता जानने के लिए जो तीसरा बिंदु है, वह है उपनिदर्शन का प्रयोग। इस विधि में जिस बड़े समूह का हम अध्ययन करते हैं, उसी में से एक छोटा निदर्शन चुनकर उनके पास प्रश्नावली भेजी जानी चाहिए। यदि दोनों के परिणामों में बहुत कुछ समानता हो तो प्रश्नावली को विश्वसनीय माना जा सकता है। इसका अगला उपाय है अन्य अनुसंधान विधियों का प्रयोग। प्रश्नावली की विश्वसनीयता को ज्ञात करने के लिए साक्षात्कार, अनुसूची एवं अवलोकन आदि विधियों द्वारा भी उन्हीं प्रश, उन्हें प्रश्नों के उत्तर ज्ञात किए जा सकते हैं। यदि अन्य विधियों से भी वही उत्तर प्राप्त होते हैं तो प्रश्नावली को विश्वसनीय माना जाएगा। अगला उपाय है सामान्य अनुभव। प्रश्नावली की विश्वसनीयता को ज्ञात करने का सबसे सरल तरीका यह है कि हमें उन्हें अपने सामान्य ज्ञान के द्वारा परखें। यदि उत्तर सामान्य एवं प्रचलित ज्ञान के विपरीत हैं तो वे विश्व अविश्वसनीय माने जाएँगे। इस प्रकार से हम प्रश्नावली की विश्वसनीयता एवं प्रमाणिकता को जांचते हैं। धन्यवाद।